Hello what's up guys my name is Binod Bahadur Thapa. बताना चाहूँगा गाइस आज को बहुत ज़्यादा ऑसम होने वाला बिकॉज आज हम देखने जा रहे हैं localStorage in our React e commerce website. तो अब आप सोच रहे होंगे व्हाट इज LocalStorage, तो मैं आपको बताता हूँ। बहुत सिंपल फंडा है गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पे ये हमारा official add to cart page है, ठीक है। तो देखो मैंने इसको ऐड कर दी, चलो ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैंने घड़ी को ऐड कर दी, चलो ठीक है। लेकिन क्या हो अगर द मोमेंट इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर दूंगा तो मेरा जो ये Add To Cart वाला जो पेज है वो टोटली ब्लैंक हो जाता है। इट मीन जो मैंने प्रोडक्ट ऐड किया, द मोमेंट मैंने पेज को किया रिफ्रेश, या मैं जब वापस इस पर रिडायरेक्ट करूंगा तो वो गायब हो चुका होगा, वो हमें नहीं चाहिए। एक बार मैंने अगर Add To Cart कर दिया, अगर सपोज इस वाले में देखिए जिसको हम फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक और इसको मैं ऐड कर देता हूँ। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे भी दो डेटा है, राइट। लेकिन द मोमेंट इस पर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो डेटा एज इट इज़ वहीं पर ही आपको मिलेगा। एंड uh, मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे अभी आपको नहीं दिखाई दे क्योंकि मैंने इसको रन नहीं किया, बट वो डेटा वहाँ पे आपको मिलता है, ठीक है। तो वही चीज़ है कि मैं चाहता हूँ कि पेज को रिफ्रेश करूँ या वापस मैं विजिट करूँ तो डेटा वहीं पर ही सेफ रहे। तो उसके लिए हम LocalStorage का यूज़ करते हैं। लोकल मीन्स हमारा अपना खुद का पीसी, हमारा ब्राउजर, उसमें हम अपना डेटा स्टोर करके रखेंगे, ठीक है। तो गाइस बिना किसी देर के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइस ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ऑलरेडी LocalStorage के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो देखो अब क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ। फिलहाल जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड देन ऐड करता हूँ तो डेटा यहाँ पे ऐड हो रहा है। बट नाउ अब मुझे क्या चाहिए, इसको मुझे अपने LocalStorage पे ऐड करना है, ठीक है। एंड LocalStorage पे बहुत ज़्यादा सिंपल है, we have only two method basically जो हम मोस्टली यूज़ करते हैं विथ LocalStorage. तो देखिए ये मेरा कार्ट है, इनिशियल स्टेट में आप देख सकते हो दिस इज माई कार्ट। इस कार्ट में अगर आप देखोगे तो Add To Cart करके ये जो एक फंक्शन है वहाँ पे अगर मैं आपको लेके चलता हूँ माई Add To Cart, ये देखिए यहाँ पे Add To Cart and then यहाँ पे आप देखोगे तो मैं कार्ट पे बेसिकली उसको ऐड कर रहा हूँ। सो यहाँ तक एकदम सही है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना, ये जो मेरा कार्ट है इसमें मैं देखो डेटा क्या है मेरा एम्प्टी है। तो क्यों ना मेरा ये जो कार्ट है इसमें कुछ ऐसा डेटा हो जो ऑलरेडी पहले भी यूजर ने अगर ऐड किया हो तो भी ऑलरेडी उसमें एग्जिस्ट रहे, एंड वापस अगर यूजर उस पर क्लिक करता है तो भी वो वापस उसमें ऐड ही रहे, मतलब कभी डेटा हटे ही ना। तो वहाँ पे LocalStorage देखो कैसे, मैं सबसे पहले तो एक काम करता हूँ, यूजर ने जो जो प्रोडक्ट को सिलेक्ट किया है उसको मैं पहले ऐड करता हूँ LocalStorage में, फिर बाद में हम उसको देखते कैसे गेट कर सकते हैं, ठीक है। सो आप देख सकते हो ये मेरा रिटर्न, ठीक, इसके ऊपर मैं चलता हूँ, add the data in localStorage, ठीक है। अब देखो गाइस मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, हर एक चीज़ थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि डेटा को हम कैसे ऐड कर सकते हैं LocalStorage में। दो ही चीज़ है, इधर आप गेट यूज़ करोगे या तो आप सेट यूज़ करोगे। गेट मतलब पाना, सेट मतलब ऐड करना। अभी फिलहाल हमारे केस में क्या है, ऐड करना है, मीन्स हमें सेट यूज़ करना होगा। तो कैसे देखो, द मोमेंट मैं पेज को रिफ्रेश करूँ तो मेरा जो जो डेटा वो ऐड हो जाना चाहिए, ठीक है, ये एक कंडीशन है। तो ऑब्वियसली अगर कुछ वैसा होता है तो यूज इफेक्ट हमें लगेगा।
है कि नहीं। जूम कर देता हूँ यहाँ पे, फिलहाल इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। इतना तो मेरा हो गया। अब यहाँ पे क्या, यहाँ पे मुझे क्या करना होगा guys, localStorage dot set item. देखो we have a key and then value. ये जो की होगा गाइस एक स्ट्रिंग होगा, जो आपका वो नाम बेसिकली उस LocalStorage जो आपने क्रिएट किया उसको एक वेरिएबल वाला नाम देना है आपको। आप कुछ भी दे दीजिए, लेट्स को भी थापा कार्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ और वैल्यू क्या होगा, अब देखो जब भी आप LocalStorage में कुछ भी ऐड करते हो वो ऑलवेज आपका एक स्ट्रिंग होता है, ठीक है। एंड हमारे कार्ट में जो डेटा ऐड हो रहा है वो एक एरे है। अब एरे कह लीजिए या ऑब्जेक्ट कह लीजिए, तो उसको अब हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा स्ट्रिंग में। एंड जब भी बात आती है कोई भी डेटा को अगर हम स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना हो in JSON, so we have a JSON dot stringify करके, ठीक है। तो आप देख सकते हो we have a JSON dot stringify, जिसका काम है it converts a JavaScript value to a JSON string, simple. तो मुझे इसका यूज़ करना पड़ेगा। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके का कुछ है या जो भी हो, हमें ये मेथड यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कॉमा, अब देखो गाइस जेसन, ठीक है। सो जेसन डॉट मैं चलता हूँ स्ट्रिंगिफाई वैल्यू में अगर मैं सिंपली इस तरीके से कार्ट लिख दूंगा तो गाइस वो काम नहीं चलेगा, क्योंकि मैं ये जो कार्ट है उसको डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता, क्योंकि मेरा जो कार्ट है वो इनिशियल स्टेट के अंदर है। एंड इनिशियल स्टेट बेसिकली क्या है, वो हमारा मेन जो स्टेट है उसके अंदर का ही एक अंश है। तो मैं अगर डायरेक्टली इस तरीके से लिखता हूँ, लेट्स सी क्या होता है, ठीक है। एंड हाँ, ये एज इट इज भी चलेगा नहीं, बेसिकली मेरे को कुछ वहाँ बता रहा है use effect and then cart is not defined. देखो cart is not defined, cart is not defined and then ये, अ, बता रहा है यूज इफेक्ट ऑल्सो, ठीक है। तो यूज इफेक्ट का तो कोई टेंशन नहीं है, वो तो मैं यहाँ पे इस तरीके से बहुत इजीली ऐड कर दूंगा। लेकिन वो कार्ट का क्या करोगे आप, ये कार्ट कैसे होगा? तो गाइस कभी भी मैं इस कार्ट को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता। इसको अगर मुझे एक्सेस करना है so I need to, so guys simply आपको कंट्रोल एस सेव करना है। हम हमारे ब्राउजर पे चलते हैं, मैं इस तरीके से ओपन कर रहा हूँ। आप देख सकते हो कि गाइस मैं कंसोल ओपन कर रहा हूँ। आपको क्या करना है, आपका ये जो, अ, एप्लीकेशन होगा, ठीक है, बेसिकली कंसोल रहता है मोस्टली, तो ये जो एप्लीकेशन है यहाँ पे आपको चलना है। ये देखो स्टोरेज में we have a localStorage and then session storage, तो हमें चलना होगा हमारे LocalStorage पे। यहाँ पे आप देख सकते हो एंड आप देख सकते हो कि ऑलरेडी मुझे थापा कार्ट दिख रहा है, बट वो फिलहाल एम्प्टी है। लेट्स मतलब इस पे मैं चलता हूँ एंड इसको मैं Add To Cart कर दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो डेटा ऐड हो गया है, लेकिन मेरे थापा कार्ट पे डेटा ऐड नहीं हुआ है। तो अब आप सोचो ऐसा क्यों हुआ होगा कि थापा कार्ट मुझे दिखाई दे रहा है लेकिन वो कार्ट में डे-, बेसिकली डेटा ऐड नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने जस्ट Add To Cart किया। तो उसके पीछे का रीजन है कि गाइस जब भी आप यूज इफेक्ट यूज करते हो डिपेंडेंसी एरे, इट मीन्स कि वो सिर्फ और सिर्फ पहली बार जब आपका पेज फर्स्ट टाइम लोड होगा तभी वो रन करेगा, एल्स नहीं करने वाला। लेकिन द मोमेंट मैं कुछ भी स्टेट को चेंज कर रहा हूँ तो ये नहीं हो रहा है। तो मुझे क्या चाहिए कि जब भी मेरा ये जो कार्ट की वैल्यू चेंज हो या कार्ट के साथ कुछ भी अपडेट हो तो मुझे मेरा डेटा मिले, या कार्ट में अगर कुछ भी डेटा मैं ऐड कर रहा हूँ तो ये चेंज हो जाना चाहिए, मेरे जो है LocalStorage में डेटा ऐड होना चाहिए।
तो बस आपको स्टेट डॉट कार्ट को भी आपको यहाँ पे ऐड करना है। इट मीन्स फर्स्ट टाइम तो चलो ये आप ऐड करो, थापा कार्ट करके LocalStorage बनाओ और उसमें जो डेटा वो ऐड कर दो, लेकिन उस समय तो कोई डेटा होता नहीं है। लेकिन उसके बाद जब जब मैं Add To Cart पे क्लिक करता हूँ, मेरे कार्ट पे जब नया नया डेटा ऐड होता है, तब तब भी हमारे LocalStorage का जो थापा कार्ट वाला जो की होगा, वेरिएबल होगा, उसमें वो डेटा ऐड करते जाओ। बस इतना ही करना था। अब मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर दूंगा तो अब आप देखोगे कि फ़िलहाल तो मुझे यहाँ पे कुछ मिलने से रहा, लेकिन मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। ठीक है, देखो असूस जी सीरीज़ क्लिक कर रहा हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए मुझे मेरा डेटा आ गया। ठीक है, मैं वापस यहाँ चलता हूँ, वॉच पे करता हूँ, क्लिक करता हूँ and this is it. So zero and then one पे मुझे मेरा डेटा आ रहा है। तो बहुत इजीली मेरे LocalStorage पे डेटा ऐड हो चुका है। अब द मोमेंट इसको मैं रिफ्रेश करूँगा तो ध्यान से देखना, मेरा ये जो डेटा वो वापस डिलीट हो जाता है, क्योंकि मैं सिर्फ डेटा को ऐड कर रहा था, उसको मैं कभी गेट ही नहीं कर रहा हूँ। एंड अगर जब तक भी गेट नहीं करूँगा एंड मेरे स्टेट पे उसको ऐड नहीं करूँगा, वो वहाँ से भी डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो देखो डेटा मेरे LocalStorage पे ऐड हो रहा है, अब बस मुझे उसको गेट करके यहाँ पे ऐड करना है। ठीक है, तो कैसे होगा देखो गाइस, ऑब्वियसली मैं इसको कमेंट कर रहा हूँ, let's go with cart and colon, एक कोई तो एक फंक्शन कॉल करते हैं जिससे LocalStorage का डेटा को मैं गेट कर सकूँ, राइट। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, गेट लोकल कार्ट डेटा। ठीक है, मैंने बस एक फंक्शन बनाया है ये get local, I mean local cart data. So const get local cart data. देखो गाइस बहुत ज़्यादा इजी होने वाला है ये, मैं पहले बता दे रहा हूँ। ठीक है, इसमें बस अब हमें डेटा को गेट करना है एंड गेट हम कैसे करेंगे देखो, let new cart data will be equal to, कुछ भी लिख सकते हो, आपको खाली LocalStorage करना है, localStorage dot get item and then आपको की पास करना है। एंड हमारा जो की था वो क्या था, हमारा की था थापा कार्ट। ठीक है, Thapa cart, this is it. तो अब गाइस मुझे सिंपली क्या करना है, देखो ऑब्वियसली अगर फर्स्ट टाइम कार्ट जब लोड होता है, बेसिकली जब फर्स्ट टाइम में चलेगा, ठीक है, उसमें तो हमारा डेटा बिल्कुल एम्प्टी होने वाला है। तो उस समय मुझे क्या करना है, यहाँ पे अगर एम्प्टी है तो मुझे बाय डिफॉल्ट एक एम्प्टी वैल्यू उसको देनी है ना। इनिशियल में कार्ट का जो डिफॉल्ट वैल्यू था वो एक एम्प्टी एरे था। सो सेम यहाँ पे अगर मेरा ये जो न्यू कार्ट डेटा है, if it is double equal to कर सकते हो या डॉट लेंथ कुछ भी आप लिख सकते हो, if it is double equal to empty array या ट्रिपल इक्वल टू भी कर दो आप, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। एंड तो आपको खाली रिटर्न करना होगा ये एक स्क्वायर ब्रैकेट इस तरीके से, ठीक है। एल्स अगर वो एम्प्टी नहीं है देन मुझे रिटर्न करना है कंप्लीट डेटा एरे का। तो वो मैं पता कैसे करूँगा, मैं डायरेक्टली न्यू कार्ट डेटा इस तरीके से कर सकता था, बट द प्रॉब्लम इज कि जो डेटा मुझे मिल रहा है वो स्ट्रिंग में मिल रहा है, लेकिन हमें मालूम है ना कि हमें या तो एरे में चाहिए राइट। ये आप ऑब्जेक्ट कह सकते हो, बेसिकली एरे में हमें डेटा मिल रहा होता है वहाँ पे एक के पीछे एक। तो जो डेटा को मैंने पहले स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया था, जब हम उसको वापस गेट करते तो मुझे उसको बैक टू ओरिजिनल फॉर्मेट में मुझे उसको कन्वर्ट करना रहता है। एंड जब भी वैसा कुछ भी बात आता अगेन जैसे मैं मैंने कहा ना, जैसे get and then set, add and then get करने के लिए, तो उसी तरीके से अगर कोई भी डेटा को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना हो तो डॉट स्ट्रिंगिफाई, वापस बैक टू ओरिजिनल में करना हो तो डॉट पार्स। तो बेसिकली दो मेथड है बस, ये दो दो मेथड ही है जो मोस्टली यूज होता है। सो मैं इसको क्या करूँगा, इस तरीके से रख दूंगा यहाँ पे and again JSON dot parse use कर दूंगा एंड दिस इज इट, मेरा काम हो गया। एंड गाइस ये काम करते हैं जो न्यू कार्ट डेटा है थोड़ा मज़ा नहीं आ रहा, आ, लोकल कार्ट डेटा ये कर देते, ठीक है, इसका नाम दिस इज इट, हमारा काम हो चुका है। अब बहुत ईजिली वो बेसिकली अपडेट होता जाएगा, कार्ट का डेटा ऑलवेज यहाँ पे अपडेट होता जाएगा, तो कभी लॉस होने की बात ही नहीं आएगी। फिर प्रोडक्ट्स, इस पर मैं चलता हूँ ऐड टू कार्ट, इस पर मैं चलता हूँ ऐड टू कार्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे भी चल के दिखा देता हूँ कि मेरा ये जो, अ, है यहाँ पे मेरा थापा कार्ट पे दो डेटा ऐड हो चुका है। अब अगर मैं करता हूँ रिफ्रेश तो three two one and boom guys, सी मेरा काम हो गया। अब आप जितना भी कर लो रिफ्रेश, आपका डेटा ऑलवेज यहीं पर ही रहने वाला है। आप देख सकते हो बॉटम में भी हमें डेटा मिल चुका है। या guys, so, uh, this is it आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। बहुत ईजी था, get data and then set data, आप कह लीजिए get and set and then, uh, JSON dot stringify data, JSON dot parse. 90% case में आप यही यूज़ करोगे और क्या यूज़ करोगे। एंड सिंपली हमने एक फंक्शन कॉल कर दिया था यहाँ पे। So guys this is it आज इस वीडियो के लिए इतने। अब कल के वीडियो में हम पता क्या देखेंगे, कल के वीडियो में continue shopping and then clear cart वाली जो फंक्शनैलिटी उसको देखेंगे। द मोमेंट हम क्लियर कार्ट पे क्लिक कर देंगे पूरा डेटा एम्प्टी हो जाएगा, बेसिकली कार्ट इज एम्प्टी, कुछ हम उस तरीके से दिखाएंगे, ठीक है। सो गाइस मिलता हूँ मैं आपको कल के वीडियो में। Source code बिल्कुल फ्री है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। And thanks for 5 lakh subscriber, next target 1 million subscriber है। मिलता हूँ कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.